Hello friends, welcome to study points. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपके लिए 50 क्वेश्चन का टेस्ट है और इन 50 क्वेश्चन में से अगर आपके 30 क्वेश्चन सही हो रहे हैं तो आपके आने वाले एग्जाम की दृष्टि से आपकी तैयारी अच्छी है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? आपके option, option A Konark, option B Puri, option C Somnath, option D Amarnath. Friends, आपको इसे सॉल्व करने के लिए दो सेकंड का समय दिया जाएगा। सूर्य मंदिर कोणार्क में स्थित है, तो आपका ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, कोणार्क। सूर्य मंदिर कोणार्क में स्थित है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा हिंदू मंदिर श्री रंगा मंदिर कहाँ स्थित है? आपके option, option A Cuttack, option B Khajuraho, option C Puri, option D Tiruchirappalli. Bharat का सबसे बड़ा हिंदू मंदिर श्री रंगा मंदिर तिरुचिरापल्ली में स्थित है, तो आपका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। दिलवाड़ा का जैन मंदिर राजस्थान राज्य में स्थित है। आपका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। दिलवाड़ा का जैन मंदिर राजस्थान राज्य में स्थित है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, कामाख्या मंदिर भारत के किस राज्य में स्थित है? आपके option, option A Meghalaya, option B Manipur, option C Bihar, option D Assam. Kamakhya मंदिर असम राज्य में स्थित है। आपका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, असम। कामाख्या मंदिर भारत के असम राज्य में स्थित है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, द्वारिकाधीश मंदिर कहाँ स्थित है? आपके ऑप्शन, ऑप्शन ए भोपाल में, ऑप्शन बी झांसी में, ऑप्शन सी मथुरा में, ऑप्शन डी कानपुर में। द्वारिकाधीश मंदिर मथुरा में स्थित है। आपका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, मथुरा। द्वारिकाधीश मंदिर मथुरा में स्थित है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, चित्रगुप्त स्वामी मंदिर कहाँ स्थित है? आपके option, option A Kanchi, option B Mathura, option C Puri, option D Ujjain.
चित्रगुप्त स्वामी मंदिर उज्जैन में स्थित है। आपका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, उज्जैन। चित्रगुप्त स्वामी मंदिर उज्जैन में स्थित है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, कौन सा स्थान कौन सा स्थान ब्रह्मा का मंदिर तथा पशुओं के मेले के लिए प्रसिद्ध है? आपके option option A Pushkar, option B Sonpur, option C Surajkund, option D Ujjain. Pushkar Brahma का मंदिर तथा पशुओं के मेले के लिए प्रसिद्ध है। आपका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा पुष्कर। पुष्कर ब्रह्मा का मंदिर तथा पशुओं के मेले के लिए प्रसिद्ध है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, अंकोर वाट का मंदिर, अंकोर वाट मंदिर में किसकी मूर्तियां स्थापित हैं? आपके ऑप्शन, ऑप्शन ए बुद्ध तीर्थंकरों, ऑप्शन बी हिंदू देवताओं, option C Cambodia, option D नरेशों। अंकोर वाट मंदिर में हिंदू देवताओं की मूर्तियां स्थापित हैं। आपका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, हिंदू देवताओं। अंकोर वाट मंदिर में हिंदू देवताओं की मूर्तियां स्थापित हैं। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, जगन्नाथ मंदिर किस राज्य में स्थित है? आपके option, option A Assam, option B Paschim Bengal, option C Orissa, option D Uttar Pradesh. Jagannath मंदिर उड़ीसा राज्य में स्थित है। आपका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा उड़ीसा। जगन्नाथ मंदिर उड़ीसा राज्य में स्थित है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, चूहों के मंदिर के नाम से विख्यात मंदिर कौन सा है? आपके ऑप्शन, ऑप्शन ए करणी माता का मंदिर, ऑप्शन बी लिंगराज मंदिर, ऑप्शन सी बृहदेश्वर मंदिर, ऑप्शन डी राजा रानी मंदिर। चूहों के नाम से विख्यात मंदिर करणी माता का मंदिर है। आपका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा करणी माता का मंदिर। चूहों के नाम की चूहों के मंदिर के नाम से विख्यात मंदिर करणी माता का मंदिर है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, शेख सलीम चिश्ती की दरगाह कहाँ पर स्थित है? आपके option, option A Ajmer, option B Fatehpur Sikri, option C Agra, option D Bihar Sharif.
शेख सलीम चिश्ती की दरगाह फतेहपुर सीकरी में स्थित है। आपका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, फतेहपुर सीकरी। शेख सलीम चिश्ती की दरगाह फतेहपुर सीकरी में स्थित है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, कोणार्क का काला पैगोडा किस देवता को समर्पित है? आपके option, option A Jagannath, option B Shiv, option C Surya, option D Mahavir. Konark का काला पैगोडा सूर्य देवता को समर्पित है। आपका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, सूर्य। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन है, होयसलेश्वर का मंदिर, होयसलेश्वर का प्रसिद्ध मंदिर कहाँ स्थित है? आपके option, option A Tanjore, option B Mysore, option C Madurai, option D Halebid. Hoysaleswara का मंदिर हेलबिड में स्थित है। आपका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, हेलबिड। होयसलेश्वर का प्रसिद्ध मंदिर हेलबिड में स्थित है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, दिलवाड़ा मंदिर कहाँ स्थित है? आपके option, option A Hampi, option B Mount Abu, option C Dwarka, option D Puri. Dilwara मंदिर माउंट आबू में स्थित है। आपका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, माउंट आबू। दिलवाड़ा मंदिर माउंट आबू में स्थित है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, तिरुपति मंदिर किस राज्य में स्थित है? आपके option, option A Tamil Nadu, option B Andhra Pradesh, option C Maharashtra, option D Karnataka. Tirupati मंदिर आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित है। आपका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, आंध्र प्रदेश। तिरुपति मंदिर आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, किस नगर में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह है? आपके option, option A Jaipur, option B Allahabad, option C Jaunpur, option D Ajmer. Ajmer में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह है। आपका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, अजमेर। अजमेर में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, खजुराहो के प्रसिद्ध मंदिर किस राज्य में स्थित है? आपके option, option A Uttar Pradesh, option B Madhya Pradesh, option C Chhattisgarh, option D Orissa.
खजुराहो के प्रसिद्ध मंदिर मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। आपका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा मध्य प्रदेश। खजुराहो के प्रसिद्ध मंदिर मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, ब्लैक पैगोडा के नाम से कौन सा मंदिर प्रसिद्ध है? आपके ऑप्शन, ऑप्शन ए कोणार्क का सूर्य मंदिर, ऑप्शन बी मार्तंड का सूर्य मंदिर, ऑप्शन सी मोधरा का सूर्य मंदिर, ऑप्शन डी होयसलेश्वर का मंदिर। ब्लैक पैगोडा के नाम से कोणार्क का सूर्य मंदिर प्रसिद्ध है। आपका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा कोणार्क का सूर्य मंदिर। ब्लैक पैगोडा के नाम से कोणार्क का सूर्य मंदिर प्रसिद्ध है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, स्वामीनारायण मंदिर। स्वामीनारायण मंदिर को अक्षरधाम भी कहा जाता है। स्वामीनारायण मंदिर कहाँ स्थित है? आपके option, option A Dwarka, option B Puri, option C Mathura, option D Gandhinagar. Swaminarayan मंदिर गांधीनगर में स्थित है। आपका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा गांधीनगर। मंदिर गांधीनगर में स्थित है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, सप्तरथ मंदिर कहाँ स्थित है? आपके option, option A Mahabalipuram, option B Kanchipuram, option C Madurai, option D Puri. Saptarath मंदिर महाबलीपुरम में स्थित है। आपका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा महाबलीपुरम। सप्तरथ मंदिर महाबलीपुरम में स्थित है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, अमरनाथ गुफा कहाँ स्थित है? आपके option, option A Uttarakhand, option B Himachal Pradesh, option C Jammu Kashmir, option D Assam. Amarnath गुफा जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है। आपका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा जम्मू कश्मीर। अमरनाथ गुफा जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, चौसठ योगिनी मंदिर कहाँ स्थित है? आपके option, option A Ujjain, option B Khajuraho, option C Indore, option D Bhopal. चौसठ योगिनी मंदिर खजुराहो में स्थित है। आपका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा खजुराहो। चौसठ योगिनी मंदिर खजुराहो में स्थित है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, मीनाक्षी मंदिर कहाँ स्थित है? आपके option, option A Kanchipuram, option B Tirupati, option C Madurai, option D Khajuraho. Meenakshi मंदिर मदुरै में स्थित है। आपका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा मदुरै। मीनाक्षी मंदिर मदुरै में स्थित है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, उम्मेद शिखर किस धर्म का तीर्थ स्थल है? आपके ऑप्शन, ऑप्शन ए बौद्ध, option B Jain, option C Hindu, option D Sikh. Ummed Shikhar Jain धर्म का तीर्थ स्थल है। आपका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा जैन। उम्मेद शिखर जैन धर्म का तीर्थ स्थल है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, महाबलीपुरम के रथ मंदिरों का निर्माण किसने कराया था? आपके ऑप्शन, ऑप्शन ए चोलों द्वारा, ऑप्शन बी पल्लव द्वारा, ऑप्शन सी चैदी द्वारा, ऑप्शन डी चालुक्यों द्वारा। महाबलीपुरम के रथ मंदिरों का निर्माण पल्लवों द्वारा कराया गया था। तो आपका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा पल्लव। महाबलीपुरम के रथ मंदिरों का निर्माण पल्लवों द्वारा कराया गया था। इसके बाद इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन है, खजुराहो में स्थित मंदिर के निर्माण का श्रेय किसको दिया जाता है? आपके ऑप्शन, ऑप्शन ए चालुक्यों को, ऑप्शन बी चंदेलों को, ऑप्शन सी राजपूत को, ऑप्शन डी पालों को। खजुराहो में स्थित मंदिर के निर्माण का श्रेय चंदेलों को दिया जाता है। तो आपका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा चंदेलों को। खजुराहो में स्थित मंदिर के निर्माण का श्रेय चंदेलों को दिया जाता है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, अढ़ाई दिन का झोपड़ा का निर्माण किसने कराया था? आपके option, option A Qutubuddin Aibak, option B Iltutmish, option C Balban, option D Razia Sultan. अढ़ाई दिन के झोपड़े का निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था। आपका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा कुतुबुद्दीन ऐबक। अढ़ाई दिन के झोपड़े का निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, खजुराहो का कंदरिया महादेव मंदिर चंदेलों द्वारा बनवाया गया था। तो आपका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा चंदेल। खजुराहो का कंदरिया महादेव मंदिर चंदेलों ने बनवाया था। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, अमृतसर में स्थित स्वर्ण मंदिर किसने बनवाया था? आपके option, option A Arjun Dev, option B Ramdas, option C Hargobind, option D Tegh Bahadur. Amritsar में स्थित स्वर्ण मंदिर का निर्माण अर्जुन देव ने करवाया था। तो आपका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा अर्जुन देव। अमृतसर में स्थित स्वर्ण मंदिर अर्जुन देव ने बनवाया था। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, मंदिरों की उत्तरीय शैली किस नाम से जानी जाती है? आपके option, option A Dravid, option B Nagar, option C Vesara, option D इनमें से कोई नहीं। मंदिरों की उत्तरीय शैली नागर के नाम से जानी जाती है। तो आपका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, मंदिरों की उत्तरीय शैली नागर शैली के नाम से जानी जाती है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, चामुंडा माता का मंदिर कहाँ स्थित है? आपके option, option A Himachal Pradesh, option B Jammu Kashmir, option C Rajasthan, option D Uttar Pradesh. Chamunda माता का मंदिर राजस्थान राज्य में स्थित है। आपका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, राजस्थान। चामुंडा माता का मंदिर राजस्थान राज्य में स्थित है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, बद्रीनाथ धाम किस शहर में स्थित है? आपके option, option A Dehradun, option B Rudraprayag, option C Pauri, option D Chamoli. Badrinath Dham Chamoli शहर में स्थित है। आपका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, चमोली। बद्रीनाथ धाम चमोली शहर में स्थित है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, दक्षिणेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? आपके option, option A Kolkata, option B Hyderabad, option C Chennai, option D Mysore. Dakshineswar मंदिर कोलकाता में स्थित है। आपका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा कोलकाता। दक्षिणेश्वर मंदिर कोलकाता में स्थित है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, जामा मस्जिद का निर्माण किसने कराया था? आपके option, option A Akbar, option B Shahjahan, option C Shahjahan, option D Humayun.
जामा मस्जिद का निर्माण शाहजहां ने करवाया था। आपका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। ऑप्शन बी और ऑप्शन सी दोनों में ही शाहजहां, तो ऑप्शन बी सी दोनों सही है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, लोटस टेम्पल किस धर्म से संबंधित है? आपके ऑप्शन, ऑप्शन ए यहूदी, ऑप्शन बी पारसी, option C Baha'i, option D Hindu. Lotus temple Baha'i धर्म से संबंधित है। आपका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, बहाई। लोटस टेम्पल बहाई धर्म से संबंधित है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, प्रसिद्ध तिरुपाल मंदिर कहाँ स्थित है? आपके option, option A Bhadrachal, option B Chidambaram, option C Hampi, option D Srikalahasti. प्रसिद्ध तिरुपाल मंदिर हम्पी में स्थित है। आपका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, हम्पी। तिरुपाल मंदिर हम्पी में स्थित है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, हजारा राम मंदिर कहाँ स्थित है? आपके option, option A Awadh, option B Travancore, option C Vijayanagar, option D Ahom. Hazara Ram मंदिर विजयनगर में स्थित है। आपका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, विजयनगर। हजारा राम मंदिर विजयनगर में स्थित है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, मंदारगिरी मंदिर कहाँ स्थित है? आपके option, option A Rohtas, option Gaya, option C Buxar, option D Banka. Mandaragiri मंदिर बांका में स्थित है। आपका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, मंदारगिरी मंदिर बांका में स्थित है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, भगवान शिव की प्रतिष्ठा में कितने ज्योतिर्लिंग स्थापित हैं? आपके ऑप्शन, ऑप्शन ए आठ, ऑप्शन बी बारह, ऑप्शन सी चौबीस, ऑप्शन डी अठारह। भगवान शिव की प्रतिष्ठा में बारह ज्योतिर्लिंग स्थापित हैं। आपका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, भगवान शिव की प्रतिष्ठा में बारह ज्योतिर्लिंग स्थापित हैं। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, मोढेरा का सूर्य मंदिर किस राज्य में स्थित है? आपके option, option A Bihar, option B Gujarat, option C Orissa, option D Bengal.
मोढेरा का सूर्य मंदिर गुजरात राज्य में स्थित है। आपका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, गुजरात। मोढेरा का सूर्य मंदिर गुजरात राज्य में स्थित है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, मामा भांजा का मंदिर कहाँ स्थित है? आपके option, option A Barsoor, option B Tala, option C Orang, option D Ratanpur. Mama Bhanja का मंदिर बारसूर में स्थित है। आपका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, बारसूर। मामा भांजा का मंदिर बारसूर में स्थित है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, ढाई दिन का झोपड़ा क्या है? ऑप्शन ए मस्जिद, ऑप्शन बी मंदिर, ऑप्शन सी संत की झोपड़ी, ऑप्शन डी मीनार। ढाई दिन का झोपड़ा मस्जिद है। आपका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ढाई दिन का झोपड़ा मस्जिद है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, सांची का महान स्तूप कहाँ स्थित है? आपके option, option A Uttar Pradesh, option B Madhya Pradesh, option C Arunachal Pradesh, option D Andhra Pradesh. Sanchi का महान स्तूप मध्य प्रदेश में स्थित है। आपका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, मध्य प्रदेश। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, गुफा मंदिर कहाँ स्थित है? आपके option, option A Aurangabad, option B Nashik, option C Gwalior, option D Golconda. तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट बॉक्स में बताना कि इसका सही आंसर क्या होगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।